Johannes Kepler मशहूर जर्मन गणितज्ञ और astrologor थे। यह विडंबना ही है कि साइंटिस्ट केपलर की मां को जादू टोना के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। यह सात अगस्त सोलह सौ बीस की बात है। इस मौके पर हम आपको बता रहे हैं भारत में जादू टोने से जुड़ी बातें। हालांकि दुनिया के अधिकांश देशों की तरह भारत में भी जादू टोने से जुड़ी गतिविधियां बैन हैं, लेकिन फिर भी लोग कई बातों के लिए काले जादू पर न सिर्फ यकीन करते हैं बल्कि उससे संबंधित गतिविधियां भी करते हैं। हम आपको भारत की ऐसी 5 जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां आज भी काला जादू किया जाता है। यह विभिन्न media reports और Victims की शिकायतों पर आधारित है। Odisha में Kushabhadra नदी के किनारे कुछ समय पहले काले जादू की प्रैक्टिस किए जाने के संकेत मिले थे। कई लोगों पर अटैक की खबरें भी यहां आती रहती हैं। हालांकि इस बात का अब तक कोई पुख्ता प्रमाण नहीं मिला है, लेकिन जब शिकायत मिलने पर पुलिस ने छापेमारी की तो कई ऐसी चीजें मिली जिनसे पता चलता है कि यहाँ काले जादू की प्रैक्टिस की जाती है। यहाँ 20 से ज्यादा नरकंकाल और अन्य हड्डियाँ मिली थीं, साथ ही जानवरों की खोपड़ियाँ, फूल और कपड़ों के टुकड़े भी यहाँ मिले थे। Sultan Shashi, हैदराबाद। इस जगह को काला जादू जैसी एक्टिविटीज का अड्डा माना जाता है। आरोप है कि यहाँ कुछ ऐसे बाबा रहते हैं जो शादी के बाद आने वाली परेशानियों को दूर करने के नाम पर उनके साथ सेक्स तक करते हैं। यहाँ काला जादू करने वालों में महिलाएं भी होती हैं। Sultan Shashi में कुछ ऐसे लॉज भी चलते हैं जहाँ लोग काले जादू की प्रैक्टिस करते हैं। Peringotukara, केरल। केरल के त्रिशूर स्थित इस छोटे से गांव में काला जादू किए जाने के प्रमाण मिले हैं। इसके चलते इस गांव की काफी चर्चा हुई है। यहां तक कि कई लोग तो यहां महज काला जादू होते देखने के नाम पर भी आते हैं। यहां चट्टान को भैंस की सवारी करने वाले विष्णु का प्रतीक मानते हैं, जो जीवन की परेशानियों को दूर करते हैं। यहां पुजारी चट्टान के पास अलग-अलग तरह की पूजाएं करते हैं। Nimtalla Ghat, कोलकाता। कोलकाता के Nimtalla Ghat पर काला जादू करने के संकेत हमेशा से मिलते रहे हैं। रात के समय में यहाँ पर अघोरी आकर काले जादू की प्रैक्टिस करते हैं। कहते हैं कि यहाँ श्मशान में भी अघोरी देर रात को चिता के जलने के बाद बचे हुए मांस को खाते हैं और इसे शक्तियाँ पैदा करने के लिए जरूरी बताते हैं। इस संबंध में जनता के बीच कई कहानियाँ प्रचलित हैं। Myong, Assam. Myong काला जादू का दूसरा नाम बन चुका है। इस जगह का नाम संस्कृत शब्द माया यानी इल्यूशन से संबंधित है। यहाँ लोगों के हवा में गायब होने, इंसानों से जानवरों में परिवर्तित होने की कई कहानियां प्रचलित हैं और ऐसा अपनी आंखों से देखने के दावे भी किए जाते हैं। संबंधित है। यहाँ लोगों के हवा में गायब होने, इंसानों से जानवरों में परिवर्तित होने की कई कहानियां प्रचलित हैं और ऐसा अपनी आंखों से देखने के दावे भी किए जाते हैं। आते हैं।